गर्मियाँ चाहे हर साल आए, लेकिन साल में एक ही बार आम का सीज़न आता है और वो बहुत ही खास होता है। तो इस खास सीज़न के लिए यहाँ पर हम खास रेसिपी लेके आए हैं mango ice cream की रेसिपी, जिसे मैं पनीर के साथ में बनाने वाली हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं शिखा गुप्ता KG'S Kitchen में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने वाले हैं mango ice cream की recipe. Recipe पसंद आती है तो इसे लाइक और शेयर कीजिएगा और अब हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चार पांच अल्फांसो मैंगो लिए थे, जिसे मैंने दो घंटे पानी के अंदर भिगो के रखा था और साफ पानी से धोने के बाद में इसको हम एक तरफ रख देंगे। दो कप जितना मैंने फुल क्रीम दूध लिया है, जिसे एक नॉन स्टिक पैन के अंदर निकाल दिया है। एक क्रीमी टेक्सचर हम बनाने वाले हैं, जिसे हम icecream के बेस के रूप में इस्तेमाल करेंगे। इसके अंदर जो है मैंने एक तिहाई कप जितनी शक्कर डाल दी है। शक्कर की मात्रा आप आम की मिठास के हिसाब से घटा या बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर जो है मैंने एक चम्मच जितना कॉर्नफ्लोर डाला है। कॉर्नफ्लोर की जगह चाहें तो कस्टर्ड पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पाँच से छः चम्मच जितना मैंने इसके अंदर मिल्क पाउडर डाला है। तो मिल्क पाउडर से जो है हमारी icecream का टेक्सचर और स्वाद जो है दुगुना हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हम कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो मैंने मिल्क पाउडर का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो मिल्क पाउडर को स्किप करके मलाई या फिर क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब सारी सामग्री को जो हम अच्छे से मिक्स कर देंगे स्पैटुला की मदद से और इसको जो है हमें बाद में गैस पे रख देना है। आँच को जो है ज़्यादा तेज़ नहीं रखना है और नॉन स्टिक पैन का इस्तेमाल करेंगे ना तो ये कढ़ाई से चिपकेगा नहीं सारा मिश्रण। तो इसको लगातार चलाते हुए जो है हमें एक अच्छा सा उबाल दे देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक चिमटी जितनी इसके अंदर केसर के धागे भी डाल दिए हैं। अब ये केसर के धागे डाल देने के बाद में इसको लगातार चलाते हुए एक अच्छा सा उबाल दे देंगे और उबाल देने के बाद थोड़ा सा इसको पकाना है। जैसे जैसे ये गाढ़ा होता जाएगा एक क्रीमी टेक्सचर जो है icecream के बेस के रूप में हमें मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध के अंदर अच्छा सा उबाल भी आ गया है, लेकिन इसके अंदर जो है अभी गाढ़ापन नहीं आया है। जैसे जैसे गाढ़ा होएगा वो स्पैटुला पे मैं आपको दिखाऊंगी वीडियो के अंदर। और जब इसकी मात्रा थोड़ी कम होने लगेगी तब हम गैस को बंद कर देंगे, क्योंकि जैसे ही कस्टर्ड का मिश्रण जो है ठंडा होता है ना वो थोड़ा और गाढ़ा होता जाता है। तो यहाँ पर मैंने गैस को बंद कर दिया है और इसको जो है हम ठंडा होने के लिए एक तरफ रख देंगे। अब यहाँ पर मैंने तीन आम लिए थे, तो उसको जो है मैंने काट के इसका छिलका निकाल के काट के जो है मैंने मिक्सी के जार में डाल दिया है। और साथ में एक आम मैंने एक्स्ट्रा लिया है, जिसको आगे वीडियो में मैं कैसे इस्तेमाल करना है वो दिखाऊंगी। एक कप जितनी मैंने घर में बनी हुई मलाई इसके अंदर डाल दी है। और यहाँ पर जो है आप एक पनीर का ब्लॉक देख सकते हैं, वो पनीर का ब्लॉक हम इसके अंदर डाल देंगे। तो यहाँ पर ये पनीर का ब्लॉक मैंने तोड़ के इसके अंदर डाल दिया है और ये icecream जो है पनीर की वजह से काफ़ी स्वादिष्ट बन के तैयार होगी। यहाँ पर जो है मैंने बिना शक्कर के ही इस मिश्रण को एक बार अच्छे से पीस दिया है। आम हमारे काफ़ी अच्छे पके हुए हैं और बहुत ही अच्छा सा कलर इसका जो है आ गया है। अगर आपको लगता है कि आपके आम की icecream का जो कलर है वैसा मैच नहीं हो रहा है तो आप थोड़ा सा खाने वाला फूड कलर जो एक चिमटी जितना होता है ना, अगर ड्राई है तो वैसे डाल सकते हैं दूध के अंदर, और नहीं तो फिर पानी में घोल के भी डाल सकते हैं।
यहाँ पर जो है मैंने इस सारी सामग्री को एक बार अच्छे से मिक्स कर दिया है, यानी जो हमने आम पीसे थे और जो हमने मिश्रण बनाया था उसको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। और एक बार स्पैटुला की मदद से अच्छे से मिक्स कर देने के बाद अगर आपको इस समय लगता है कि आ, आपका मिश्रण थोड़ा कम मीठा बना है तो आप चाहें तो इसके अंदर पिसी हुई शक्कर भी मिला सकते हैं। सारी सामग्री को मिक्स कर देने के बाद में जो है हम इसको डाल देंगे एक एयर टाइट कंटेनर के अंदर, यानी कोई भी प्लास्टिक के डब्बे के अंदर डाल देना है, लेकिन ढक्कन अच्छे से बंद होना चाहिए। अब यहाँ पर जो है इसको मैंने एक से दो घंटे के लिए फ्रिज के अंदर सेट होने के लिए रख दिया है। इसके बीच में जो है हम दूसरी तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक आम को जो है इस तरीके से काट दिया है, यानी एक बाउल में जो है इसके पीसेस काट देने हैं। कुछ पिस्ता मैंने भिगो के रखे थे वो काट दिए हैं, साथ में केसर के धागे मैं लेने वाली हूँ। दो से तीन घंटे के बाद हमारी icecream जो है सेमी सेट होगी, यानी पूरी तरीके से हमें इसे सेट नहीं करना है, बिल्कुल थोड़ी सी जो है ऐसे सेट होने लगे उसके बाद जो इसको निकाल के एक बार मिक्सी के अंदर डाल के इसको चला देना है। तो यहाँ पर मैंने इसको मिक्सी के जार के अंदर डाल दिया है और इसके बाद जो है हम इसको चला देंगे। इसके बाद आप देखेंगे कि इसका जो टेक्सचर है वो बिल्कुल हल्का हो जाएगा, जैसे फ्रॉथ करने के बाद में कॉफ़ी का टेक्सचर कैसे हो जाता है, एकदम हल्का सा हो जाता है ना, वैसा हो जाएगा। तो अब जो हमारी icecream बन के तैयार होगी ना वो बिल्कुल बाज़ार में जैसे नेचर स्टाइल icecream मिलती है वैसी बाज़ार वाली icecream जैसी बन के तैयार होगी। तो यहाँ पर जो है इसके ऊपर मैंने कटे हुए आम के टुकड़े डाल दिए हैं जो हमने काट के रखे थे और इसको पूरा अच्छे से कवर कर दिया है। साथ में कटे हुए पिस्ता इसके ऊपर डाल देंगे और साथ में जो है केसर के कुछ धागे भी हमें इसके ऊपर डाल देने हैं। तो इस तरीके से जो है ये मैंगो icecream हमारी बनके तैयार हो जाएगी। अब ये इसको बस क्या करना है कि दो से तीन घंटे तक, यानी आपके फ्रिज में सेट करने का टाइम कितना है वो मुझे नहीं पता, लेकिन उसके हिसाब से आपको जैसे ये सेट होती है ना उसके हिसाब से आपको सेट कर देना है। तो यहाँ पर मेरी तो दो से तीन घंटे में icecream सेट हो जाएगी। यहाँ पर मैंने इसके ऊपर जो है, आप चाहें तो क्लिंग पेपर आता है ना प्लास्टिक का, वो डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने बेकिंग पेपर डाला था इसके ऊपर और इसके बाद जो ढक्कन करके अच्छे से सेट होने के लिए रख दिया था। अब इसको जो है निकालते वक्त आपको ध्यान रखना है कि ये थोड़ी टाइट है तो दस पंद्रह मिनट पहले निकाल के रख सकते हैं और अच्छे से स्मूथ हो जाएगी। और इस तरीके से इसको स्कूप करने के बाद में आप इसको सर्व कीजिए पिस्ता की कतरन के साथ में, साथ में कुछ केसर के धागे भी डाल दीजिए और चाहे तो आप इसके ऊपर मैंगो का कोई सॉस भी डाल सकते हैं। तो ये मैंगो icecream इस सीज़न में बनाइए और कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलती हूँ किसी नई वीडियो के साथ में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Take care, bye.